गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश कांस्टेबल जीडी में जो है बहुत ही जो है कमाल की वैकेंसी जो है कांस्टेबल के पदों पे जो है इन्होंने रिलीज़ कर दी गई है। और इसकी जो ऑनलाइन जो जो भी फॉर्म की प्रतिक्रिया जो ऑनलाइन है वो 16 तारीख से ही स्टार्ट की गई है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको उसका पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि इस बार जो है वैकेंसी कितनी रखी गई है, कितनी एस सी एस टी वाले बच्चों को, कैटेगरी वाले बच्चों को कितनी छूट दी जाएगी, डेट क्या है, आपके एग्जामिनेशन की डेट क्या है और इसमें जो है फ़ीस कितनी रखी गई है। बच्चा, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको शिक्षा जगत की सारी न्यूज़ मिलती है और मध्य प्रदेश कांस्टेबल जैसी भर्ती की जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी डिटेल, एक एक डिटेल वाइज जो है मैं आपको बारीकी से जो है बताने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड, स्टार्ट कर लेते हैं फिर वीडियो। फ्रेंड्स, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा एमपी मध्य प्रदेश कांस्टेबल के पदों पे जो है ऑनलाइन फॉर्म निकाले गए हैं 2021 में। ये जो वैकेंसी की बात करें तो 16 तारीख से जो है इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है और जो इसकी लास्ट डेट रखी गई है 15 तारीख, सॉरी फ्रेंड्स तीस एक, मतलब तीस पंद्रह दिनों का जो है आपको उसमें समय दिया गया है कि आप जो है जल्द से जल्दी, जितनी भी जल्दी से जल्दी फॉर्म हो सके आप उतना जल्दी भर देना, क्योंकि लास्ट टाइम पे ये होगा कि आपकी जो है सर्वर काम नहीं करता है। जैसे कोई भी साइट, कोई भी वैकेंसी ले लीजिए, कोई भी आखिरी टाइम पे भरोगे तो उसका सर्वर जो है वो बिल्कुल भी काम नहीं करता। एमपी पुलिस की जो है वैकेंसी है और बहुत ज़्यादा नंबर पे जो है इन्होंने वैकेंसी इस बार निकाली गई है। आपको जान के बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि ये जो है 4000, ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको 4000 पोस्ट है ये, मतलब 4000 पोस्ट होना जो है बहुत मध्य प्रदेश में जो है बहुत गर्व की बात है कि 4000 पोस्ट एक साथ आना, वो भी पुलिस कांस्टेबल के लिए। ठीक है, तो मैं आपको डिटेल वाइज बताता हूँ अब इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रखी गई है इन्होंने, कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं एग्जामिनेशन की, और सारी चीज़ें क्या है, क्या क्या डेट रखी गई है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो एप्लीकेशन जो है वो सोलह एक टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, सोलह तारीख से जो स्टार्ट हो गया है, जिसकी लास्ट डेट रखी गई है तीस एक दो हज़ार इक्कीस, यानी तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें लास्ट डेट ऑफ करेक्शन, अगर आपका कोई करेक्शन है फॉर्म में एडिट करके तो आप चार तारीख तक ही आपको टाइम दिया गया है, सिर्फ चार दिन और टाइम दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें जो है बहुत अच्छी चीज़ ये भी दी गई है कि इसका जो है अभी से ही पहले बता गया बता दिया गया है मध्य प्रदेश बोर्ड द्वारा, पुलिस कांस्टेबल की भर्ती द्वारा इन्होंने पहले ही बता दिया गया है कि हम 6 तारीख को 6 मार्च 2021 से जो है एग्जामिनेशन स्टार्ट करवा देंगे और आपका एडमिट कार्ड जो है वो फरवरी 2021, फरवरी 2021 यानी नेक्स्ट मंथ जो है आपका एडमिट कार्ड भी रिलीज़ कर दिया जाएगा। और इसमें एज ऊज मैं आपको अभी सारा बताऊंगा, अभी मैं आपको एज ऊज सारा बताऊंगा, एज क्या रखी गई है, है ना। पहले मैं जो है आपको एप्लीकेशन फ़ीस बता देता हूँ कि एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है बच्चा। तो इन्होंने क्या क्या दे रखा है, जनरल और अदर स्टेट वाले बच्चों से जो है आठ सौ साठ रुपये लिया जा रहा है। ये एक बार और ध्यान से सुनना बच्चा, general and other state. Other state क्या हो जाती है, जैसे जो एमपी से अदर स्टेट हो जाता है, जैसे गुजरात है, उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है, है ना, जो अदर स्टेट है, मतलब जो एमपी को छोड़ के और स्टेट है, उनसे जो है आठ सौ साठ रुपये लिए जा रहे हैं, एट सिक्सटी। और MP reserve category, MP reserve category वाले बच्चों से जो एमपी में रिजर्व कैटेगरी में यानी एससी में एसटी में आते हैं, उनसे जो है चार सौ साठ रुपये लिए जा रहे हैं। ये तो है डबल पेपर की बात, ये फॉर डबल पेपर। अब बात करते हैं सिंगल पेपर, इनके जो है दो होंगे। अब सिंगल पेपर की बात करें तो ये सिंगल पेपर के लिए क्या ले रहे हैं, जनरल एंड अदर स्टेट्स वाले बच्चों से सिक्स सिक्सटी रुपीज़ लिए जा रहे हैं और एमपी रिजर्व कैटेगरी वाले बच्चों से तीन सौ साठ रुपये लिए जा रहे हैं। फ़ीस की पेमेंट आप डेबिट, नेट बैंकिंग, मतलब डेबिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, आप किसी भी माध्यम से जो है आप इनकी जो है फ़ीस की पेमेंट कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। अब बात करते हैं एज की, कि सबसे बड़ा जो फैक्टर रहता है वो एज में ही रहता है बच्चों, क्योंकि एज ही निकल जाती है। तो मैं आपको एज ही बताता हूँ। एज जो इन्होंने दी दी गई है, मिनिमम एज जो है वो अट्ठारह है और मैक्सिमम एज जो है वो थर्टी थ्री है। और जो रिलैक्सेशन मिलता है वो भी मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा वो भी। एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी वाले बच्चों को तीन साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अब बात करते हैं कि वैकेंसी तो है फोर थाउजेंड वैकेंसी है, सर आपने बता दिया कि फोर थाउजेंड वैकेंसी है, तो वैकेंसी मतलब कौन सी कौन सी जो है क्षेत्र में जो है इन्होंने वैकेंसी दी गई है और उसकी क्या क्वालिफिकेशन दी गई है, ठीक है, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं रेडियो कांस्टेबल रेडियो, उसमें जो है आपकी वन थर्टी एट वैकेंसी दी गई है और इसकी क्वालिफिकेशन क्या है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। One thirty eight vacancy radio constable radio में दी गई है। इसमें आपका बीटेक चल जाएगा, डिप्लोमा वाले बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बच्चा एक बार और ध्यान से सुनना, रेडियो कांस्टेबल के लिए वन थर्टी एट तो पोस्ट है, बीटेक, डिप्लोमा, आईटीआई वाले बच्चों को ही इसमें मौका दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट चलते हैं कांस्टेबल जीडी।
कांस्टेबल जीडी की बात करें तो उसमें जो है बहुत नंबर ऑफ वैकेंसी है और सबसे ज़्यादा बच्चे जो है इसी के लिए जो है अप्लाई करने वाले हैं। कांस्टेबल जीडी की बात करें तो 3862 यानी अड़तीस सौ बासठ पोस्ट, बहुत बड़ी पोस्ट होती है अड़तीस सौ बासठ पोस्ट। और इसमें जो है आपको सिंपल बारहवीं पास चाहिए, चाहे आप बारहवीं आर्ट्स से पास हो, कॉमर्स से पास हो या साइंस से पास हो या आप ओपन बोर्ड से पास हो या किसी प्राइवेट से आपने पढ़ाई कर रखी हो तो भी पास हो, कंपार्टमेंट आ रखी हो आपने पास कर ली हो कंपार्टमेंट तो भी आप भर सकते हैं, बस आपको बारहवीं पास चाहिए। ठीक है, तो ठीक है फ्रेंड्स, ये दोनों चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, पोस्ट और क्वालिफिकेशन। अब बात करते हैं फिजिकल की, कि इसमें जो है फिजिकल कितना कितना होगा, क्या क्या फिजिकल रखा गया है, क्या क्या नहीं रखा गया है, मेल और फीमेल के लिए मैं दोनों के लिए बताऊंगा। कांस्टेबल जीडी फिजिकल डिटेल। ठीक है फ्रेंड्स, बात करते हैं general EWS SC male candidate के लिए। ठीक है, सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ मेल कैंडिडेट के लिए जो एससी, ईडब्ल्यूएस और एससी एससी कैटेगरी में आते हैं। उनकी हाइट जो है 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ठीक है बच्चा ध्यान से सुनना, हाइट जो है 168 सेंटीमीटर, चेस्ट जो होनी चाहिए 86 से 80, 81 से 86, मानी फुलाने के बाद जो है वो 86 होनी चाहिए। रनिंग जो आपकी, रनिंग जो आप, आपकी होएगी दो मिनट, दो मिनट पैंतालीस सेकंड में 800 मीटर की आपको दौड़ लगानी है। जो गोला फेंक होगा आपका 19 फीट, 19 फीट तक आपको फेंकना है और लॉन्ग जंप जो है आपको 13 फीट तक होनी चाहिए। अब एसटी वाले बच्चों के लिए, एस अभी तो मैंने ईडब्ल्यूएस, एससी और जनरल के लिए बताया, अब एसटी वाले बच्चों के लिए बता देता हूँ। 160 जो है उनकी हाइट, चेस्ट 76.81 चेस्ट होनी चाहिए और फुलाने के बाद 80 हो जाएगी। और रनिंग, रनिंग भी सेम रहेगी 800 मीटर 2 मिनट 45 सेकंड में। और गोला फेंक और लॉन्ग जंप, गोला फेंक 9 फीट और 13 फीट लॉन्ग जंप। ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ फीमेल कैंडिडेट के लिए कि फीमेल के लिए क्या रखा गया है क्या नहीं रखा गया है। फीमेल कैंडिडेट, फीमेल जो जनरल ईडब्ल्यूएस और एससी कैटेगरी में आते हैं, पहले मैं उनके लिए बता रहा हूँ। तो उनके लिए जो है 155 जो है उनकी हाइट होनी चाहिए और चेस्ट उनकी नहीं होगी इस बार, चेस्ट मतलब होती नहीं है फीमेल में। और रनिंग की बात करें तो रनिंग जो है उनकी 4 मिनट का समय दिया जाएगा और 800 मीटर की उनको जो है दौड़ लगानी पड़ेगी। ठीक है फ्रेंड्स, और गोला फेंक की बात करें तो गोला फेंक जो है 15 फीट और 10 फीट जो है इनकी लॉन्ग जंप रखी गई है। और एसटी फीमेल की बात करें जो एसटी में आती है तो उनके लिए भी बिल्कुल बिल्कुल सेम है प्रोसेस, कोई उनके लिए बदलाव नहीं है। जो जनरल ईडब्ल्यूएस और एससी वाली फीमेल के लिए है वो ही एसटी वाली के लिए है।
मतलब कोई बदलाव नहीं है। तो ये इनका जो है सारा प्रोसेस है। फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है। सिर्फ आपको जो है पंद्रह दिनों का जो है आपको समय दिया गया है फॉर्म भरने के लिए। जिन भी बच्चों ने अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है वो इन इसका एमपी कांस्टेबल का फॉर्म भर सकते हैं। और आप इसका फॉर्म जो है भारत के आप किसी भी कोने में रहते हैं तो आप इसका फॉर्म ज़रूर से ज़रूर भर सकते हैं। मार्च में जो है इसकी परीक्षा हो जाएगी, फरवरी में जो है इसका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। छः मार्च के बाद जो है इनकी परीक्षा हो जाएगी, जहां तक अभी तक इन्होंने नोटिफिकेशन में बताया गया है। अगर आपको कुछ जानकारी नहीं समझ में आई हो, कुछ मैं आपको बता नहीं पाया हूं, तो आप जो है मेरे को कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं। हमारी टीम द्वारा जो है आपको रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर दिया जाएगा। बाकी जो है मैंने आपको एक एक चीज़ जो है बारीकी से बता दी गई है कि आप, आपका फिजिकल में क्या क्या आएगा, एग्जामिनेशन डेट क्या है, फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे, फ़ीस क्या रखी गई है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। फिर भी किसी बच्चे का डाउट होता है, कुछ नहीं समझ में आती है, तो मैं आपको एक और बार बता देता हूँ कि आप इसका फॉर्म भारत के किसी भी कोने में रहते हो, बस आपने बारहवीं पास की करी होनी चाहिए तो कांस्टेबल जीडी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीटेक, डिप्लोमा और आईटीआई का रखा है तो आप रेडियो वाले जो वैकेंसी है उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और नीचे वाली वैकेंसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं जीडी वाले के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको उसका पूरा प्रोसेस बताने की कोशिश की है। मैं एक और बार बता देता हूँ कि फिर भी अगर किसी बच्चों को नहीं समझ में आई कुछ चीज़ तो कमेंट सेक्शन पे बता दीजिए, मैं आपको जो है रिप्लाई ज़रूर से ज़रूर कर दूँगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, और जो भी हमारे नए साथी चैनल के साथ नहीं जुड़ पाए वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको शिक्षा जगत की सारी न्यूज़, लेटेस्ट न्यूज़ जो है वो आपको देखने को मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thank you friends.